इनके लब रंगी की निठाबरें थी के जिसने कुछ दिन पहले मरीज के तालुक से एक वीडियो बनाई थी कि हामिला औरत और ऐसा मरीज जो सजदा ना कर सकता हो उसको चाहिए के वो बैट के नमास पढ़ ले तो इसका जो है वो एक मसला और भी इसके अंदर इंपोर्टेंट है जो बताना बहुत ज़्यादा जरूरी है कि कभी कभी मरीज की सूरत हाल ऐसी होती है कि वो जमीन पे सजदा नहीं कर पाता मगर जमीन के बहुत ज़्यादा करीब तक जुक सकता है तो अगर कोई ऐसा मरीज है कि जो सजदा जमीन पर नहीं कर सकता मगर बारा उंगली उचाई वाली किसी सख्त चीज़ पे सजदा कर लेगा तो ऐसी सूरत मस को चाहिए कि फिर वो सजदा उची चीज़ पर ही कोई चीज़ रख कर करेगा बारा उंगली से मुराद है कि जैसे उंगली की मुटाई तो अगर ये साथ उंगली और फिर इसको पर पांच उंगली जो है वो इस तरीगे से और तो अगर कोई शक्स जमीन से रखकर ये अंदाज जो है ना एक बालिष्ट से थोड़ा कम बैठे का बारा उंगली एक बालिष्ट से थोड़ी सी कम तो अगर कोई शक्स इतना सजदा जमीन तक जूग जाता है कि अगर कोई एक बालिष्ट की चीज जो है जमीन से लगाए तो उसकी पेशानिस पे लग जाए तो फिर उसको जरूरी है कि फिर वो शक्स जो है वो सजदा उसी चीज़ पर करेगा इशारों से करेगा तो नमाज नहीं होगी उस वीडियो का जो मतलब था वो हामिला औरत के लिए मैं गालिबन बताया था कि जब हमल आठ या नो महीने में पहुंसता है तो औरत जो है वो बहुत जादा नहीं जुपाती तो उसके लिए वो हुकम है कि फिर वो इशारे से नमाज पढ़े या फिर ऐसा मरीज है कि जिसके पैर में ऐसी चोट है कि वो पैर की वेज़र से जमीन तक इतना नहीं पहुँचता तो फिर वो इशारे से नमाज पढ़े और यह जो रखने वाली बात है ना कि लोग यह समझ रहे होते हैं कि जो बैट के नमाज पढ़ता है उसको हर सूरत में जो है वो आगे कुछ ना कुछ रखना होता यह बात स उसे सजदा करे काफी है लेकिन जो सजदे में इतनी नीचे पहुच जाए कि बारह उली मोटाई को इस तरह नापके और इतनी उचाई तक वो सजदा कर सके जमीन से तो फिर वो सजदा उसी के उपर करेगा तो इस बात का भी आप जो लोग है खास खयार रखें कि ऐसा नीचे नहीं पहुंच सकता फिर उसको कुछ रखने की जरूत नहीं फिर वो इशारों सजदा करें कि जैसे हामला और ऐसा मरीज के जो नहीं जुक सकता फिर वो इशारों से करें वरना यह कि पहले कोशिश करनी चाहिए कि बारह उंगली की मोटाई तक जो है वो कोई नीच पत्थर दे असल आले पुरनवार बनाया